दोस्तों, आज की वीडियो में हम इलेक्ट्रिसिटी बिल पढ़ना सीखेंगे। ये आप देख रहे हैं uttar pradesh का घरेलू इलेक्ट्रिसिटी बिल है जो कि मध्यांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड की तरफ से आया है। इस बिल को हम पूरी डिटेल के साथ में पढ़ना सीखेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना बिना स्किप किए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप ऊपर देख रहे हैं मध्यांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, जो कि कंपनी का नाम है जिस कंपनी से ये बिल जनरेट किया गया है। उसके बाद यहाँ पे बिल जमा करने से रिलेटेड कुछ जानकारी है, जैसे कि इस वेबसाइट के थ्रू से आप अपना बिल ऑनलाइन जमा कर सकते हैं और कंप्लेंट के लिए 1912 नंबर पे कॉल कर सकते हैं। यहाँ से हमारा बिल स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन आप देखते होंगे डेट का, 15 तारीख नवा महीना 2023, यानी कि 15 सितंबर 2023। आज का ही ये बिल है, आज ही जनरेट हुआ है, आज ही मैं वीडियो बना रहा हूँ। और जो टाइम है तीन बज के सात मिनट चौंतीस सेकंड पे ये बिल जनरेट किया गया है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में देखेंगे बिल नंबर दिया रहता है। उसके बाद मंथ ईयर यानी कि महीना और साल, 2023 का ये बिल है और एक महीने का ये बिल है। पीरियड माने मंथ होता है, यानी कि एक मंथ। उसके बाद हमारी अकाउंट आईडी, दोस्तों अकाउंट आईडी क्या होती है, हर एक मीटर की एक अकाउंट आईडी होती है। जब आप अपना electricity bill online PhonePe, Google Pay, Amazon किसी भी एप्लीकेशन से जब जमा करते हैं तो आपको अकाउंट आईडी डालना पड़ती है, तभी हमारा बिल फीच होता है यानी कि डिटेक्ट होता है। उसके बाद डिवीज़न आता है। डिवीज़न नेम दोस्तों हमारा बरेली आता है, तो बरेली का ये बिल है। उसके बाद कंज्यूमर का नाम लिखा रहता है और कंज्यूमर का एड्रेस। तो यहाँ पे दोस्तों नाम और एड्रेस क्लियर होने के बाद में हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है मीटर नंबर। दोस्तों मीटर नंबर जो है आर एन एक सात सात तीन चार छः, जो कि हर एक मीटर का एक नंबर होता है। जब हमारा मीटर ऑनलाइन चढ़ा हुआ होता है तो हमारे मीटर को एक पार्टिकुलर नंबर दे दिया जाता है, जो कि आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों उसके बाद जो है कैट एल एम बी वन, इसका मतलब दोस्तों होता है कैटेगरी। ये मीटर किस कैटेगरी का है। दोस्तों एल एम बी वन का मतलब होता है घरेलू कनेक्शन यानी कि डोमेस्टिक कनेक्शन। अगर यहाँ पे एल एम बी टू है तो वो दोस्तों कॉमर्शियल कनेक्शन हो जाएगा। एल एम बी एक एस टी सत्रह, अगर हमारा कॉमर्शियल कनेक्शन होता तो कॉमर्शियल के लिए L M B two S T कुछ भी लग सकता था। यहाँ पे ये एक मीटर की कैटेगरी को दर्शाता है। दोस्तों उसके बाद में आता है संक लोड एक किलोवाट का है। उसके नीचे आप देखेंगे मैक्सिमम डिमांड। मैक्सिमम डिमांड का मतलब दोस्तों कितना आप हर महीने मीटर पे ज़्यादा से ज़्यादा लोड डाल रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा एक किलोवाट का मीटर है और हम एक किलोवाट का ही लोड इस पे डालते हैं। अगर हम इस पे ज़्यादा लोड डालेंगे तो हमारी मैक्सिमम डिमांड बढ़ जाएगी, जहाँ पे हमें पेनाल्टी भी देना पड़ सकती है।
उसके बाद दोस्तों रीडिंग्स चालू होती है, जैसा कि आप देख रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान से समझना, प्रीवियस का मतलब होता है पिछली और प्रेजेंट का मतलब होती है वर्तमान। तो यहाँ पे पिछली जो रीडिंग थी वो के डब्ल्यू एच में है चौवन सौ अड़तीस। चौवन सौ अड़तीस जो रीडिंग थी वो अठारह तारीख आठवां महीना 2023 को ली गई थी, यानी कि पिछले महीने में। और इस समय जो है पंद्रह तारीख नौवां महीना 2023 जो कि आज की डेट है, यहाँ पे हमारी प्रेजेंट रीडिंग जो है पचपन सौ अट्ठानवे बनी है। अब आप अगर यूनिट निकालेंगे तो पचपन सौ अट्ठानवे में से चौवन सौ अड़तीस घटा देंगे तो हमारा जो काउंट यूनिट निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए के डब्ल्यू एच यूनिट्स 160, आप घटा के देखना फिर मुझे बताना, तो हमारे यहाँ पे 160 यूनिट्स बन जाते हैं। उसके बाद हमारा ग्रॉस बिल, जो 160 यूनिट का ग्रॉस बिल बनता है वो ग्यारह सौ चौंसठ रुपये तेरह पैसे का बनता है। तो यहाँ पे हमारा 160 यूनिट का ग्यारह सौ चौंसठ रुपये का बिल बना है। उसके बाद टैरिफ सब्सिडी, तो दोस्तों जो ग्यारह सौ चौंसठ रुपये का बिल है उसमें सरकार चार सौ सैंतालीस रुपये की टैरिफ सब्सिडी दे रही है। अगर इस टैरिफ सब्सिडी को आप निकाल देंगे तो ग्यारह सौ चौंसठ में से चार सौ सैंतालीस रुपये जब आप निकालेंगे तो हमारा बिल बनेगा लगभग सात सौ सत्रह रुपये का। आप इसको कैलकुलेट करके देख सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट आता है एल पी एस सी, ये होता है दोस्तों ब्याज। जो हमारा पिछला बिल था वो हमने जमा नहीं किया है तो उस पर हमारा आठ रुपये दस पैसे का ब्याज बन चुका है। आठ रुपये दस पैसे का ब्याज हमारे बिल में जुड़ जाएगा। तो सात सौ सत्रह रुपये का जो बिल हमारा बनेगा उसमें आठ रुपये दस पैसे का ब्याज लगा के सात सौ पच्चीस रुपये का बिल बनेगा। दोस्तों अगर टैरिफ सब्सिडी के बारे में आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए, पता लगाना है कितनी यूनिट पे कितने रुपए की सब्सिडी मिलती है, किस हिसाब से मिलती है, तो इसके लिए मैं मैंने पहले से ही एक वीडियो बना दी है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे रहा हूँ, आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आता है नेट करंट बिल। दोस्तों नेट करंट बिल इसका कोई भी मतलब नहीं है, ये फालतू का ऑप्शन है, यहाँ पे इसलिए दिया गया है जिससे आपको ये पता चले कि अगर कोई भी टैरिफ सब्सिडी या कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज हमारे कनेक्शन पे ना लगाए जाएं तो हमारा जो बिल है वो एक हज़ार इकसठ रुपये उनासी पैसे का बनेगा। लेकिन यहाँ पे इसकी कोई भी वैल्यू नहीं है, आपको सीधा सीधा चेक करना है आपका ग्रॉस बिल। ग्रॉस बिल ग्यारह सौ चौंसठ रुपये का है, जिसमें से सब्सिडी आप निकाल देंगे तो सात सौ सत्रह रुपये का बिल बचेगा। उसमें आठ रुपये का अगर आप ब्याज जोड़ देंगे तो सात सौ पच्चीस रुपये का बिल हमारा हो जाएगा। उसके बाद नीचे आप देखते होंगे एरियर का ऑप्शन। अगर एरियर की बात करें तो सात सौ छियासी रुपये पचपन पैसे का है। तो इस एरियर का मतलब होता है पिछला बकाया। दोस्तों जो मेरे पिछले महीने का बिल था वो सात सौ छियासी रुपये पचपन पैसे का था। उस बिल में सात सौ पच्चीस रुपये का और बिल जो इस महीने में मेरा तैयार हुआ है यहाँ पे दिया नहीं गया है।
आप समझ रहे हैं ना, यहाँ पे आपको खुद ही निकालना पड़ेगा। ग्रॉस बिल ग्यारह सौ चौंसठ रुपये में से सब्सिडी आप निकाल देंगे तो आपका सात सौ सत्तर रुपये का बचेगा, उसमें आठ रुपये दस पैसे का ब्याज लगा देंगे तो सात सौ पच्चीस रुपये का आपका बिल बना यहाँ पे। उसके बाद सात सौ छियासी रुपये पचपन पैसे जो हमारा पिछले महीने का बिल था, जो कि हमारा बकाया है, एरियर का मतलब बकाया होता है, उसको आप जोड़ देंगे तो ये हमारा बिल पंद्रह सौ ग्यारह रुपये का बन जाएगा। बिल्कुल दोस्तों, बहुत ही आसान तरीके से और सही तरीके से मैंने समझाया है। अगर यहाँ पे हम बात करें कि हमें कितनी अमाउंट पे करना है तो यहाँ पे देखिए अमाउंट पे बिल पंद्रह सौ ग्यारह रुपये, इतनी अमाउंट हमें पे करना है। उसके बाद आता है ड्यू डेट, ड्यू डेट बाईस तारीख नौ महीना 2023 तक को आपको ये अमाउंट पे करना है। डिस्कनेक्शन डेट उनतीस नौ दो हज़ार तेईस तक की है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।